बिस्टि सी की तहरी करने वाले सभी विद्यारतियां को हर्दिकशुब कामना है कि उनके admit card आ गये हैं अब बेश्टि सी के अंदर क्या क्या होने वाला है क्या ले जाना आ है donn क्या भीने данहे कि क्या का टाइमिंग क्या रहेगा और राजस्तान में टोटल कितने केंडिडेट बैठने वाले और कुल कितने पद है इन सब के बारे में मैं आप से चर्चा करूंगा चुकि आज एक बार की कटिंग है उसमें कापी चीजे आपकी जानकारी के लिए दी गई है जिन जिन लोगों न पता है कि सर यह 30,000,000 को उने वाला है और इसमें टोटल 26,000 शीटे हैं यानि 26 अविरतियों को पास होने का मौका मिलेगा लेकिन इसमें जो टोटल आविदना है 6,45,000 यानि 25,000,000 शीटों पर 26,000 बीएस टीशी की जो कॉलेजों के अंदर अलग-अलग शीटे हैं उन विद एग्जाम है और 6,45,000 शीटेंट है ठीक है आपका एड़मिट गाड है वह रिलीज कर दिया गया है सबसे बड़ी बात है कि एक्जाम का जो टाइम दिया है बी एषटीसी एक्जाम टाइम टाइम क्या दिया है आपको वह दिया गया है दो पर 12.15 से 3.30 बजए तक क्या दि एक चीज और कही है कि एक्जाम साथे बारा बजे होगा लेकिन आपको 11 बजे से पहले यानि 11 बजे आपकी रिपोर्टिंग है 11 बजे से पहले आपको क्या करना पड़ेगा 11 बजे तक 11 बजे से पहले पहले आपको वहां पर पहुंच जाना है अपनी रिपोर्टिंग करवा देनी है उसके बाद आगे बात करें तो राजस्तान में बीएस्टीशी के लगबग लगबग 376 कॉलेज हैं और इसमें टोटल 26,000 शीटे हैं इसमें आपको एडमिशन लेना है तो आपको एक्जाम देना पड़ेगा और सबसे बड़ी बात है अगर आपका एडमिट कार्ड नहएं निकलता है तो आप कांसे निकालोगे वह यह देखो लिका है PREDLE Walt 2025 यह क्या है इसका सब्सक्यार कार्ड है और यहां से क्या निकलेंगे admit कार्ड निकलेंगे यह website 1224 और यहांसे आपको क्या निकालने है admit कार्ड निकलने अब एक बात है कि सर हमीं चा साहाथ में के लिए जाओगे तो आपके पास आपका passport size photo होना चाहिए आपके पास वैद पहचान पत्र में आपका आदार काड हो सकता है आपका पहचान पत्र हो सकता है आपका driving license हो सकता है इसके अलावा इन्होंने का है कि आपका passport भी हो सकता है ये सारी चीजे आप इन में से कोई एक लेकर जाओगे दूसरी बात इन्होंने ये भी का है कि आपको आपकी औरिजनल आइडी लेकर जानी है छाया प्रती यानि फोटो कोपी साथ में नहीं लेकर जानी है फिर आगे बात करूँ इसी महीं तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि इस बार जो पेपर होने वाला है बीएश्टीशी का जो पेपर होगा इस पेपर में हर बार आपको क्या नहीं दिया जाता है पेपर नहीं दिया जाता है तो इस बार आपको पेपर दिया जाएगा पेपर के साथ साथ आपको ओएमार की कार्बन कॉपी भी दी जाएगी तो पेपर और यह सब दी जाएगा अब आप बात करेंगे कि पैन कैसे लेकर जाना है तो पैन एक दम ट्रांसपरेंट पैन लेकर जाना है पारदर्शी पैन और पारदर्शी पैन भी कैसा होना चाहिए आपका नीला होना चाहिए या फिर काला होना चाहिए तो नीले या फिर काल में साड़े बारा तक आपकी रिपोर्टिंग होगी उसके बाद आपका पेपर शुरूओगा तो जीतने भी दोस्ते हैं भी तक इसकी जानकारी नहीं थी वो सारी जानकारी अपने दोस्तों तक पहुंचाए ताकि आपके दोस्ते हैं अपनी तहरी को और बहतरिन कर सके अच् क्यों जेहिन